Good morning friends, welcome to my new episode Sachin Talekar vlog. आज हम डिस्कस करेंगे best countries for first time travellers. ठीक है, पहली बार जो passport बनाने के बाद पहली बार वो डिसाइड नहीं कर पाते कि हमें कौन सी कंट्री ट्रैवलिंग करनी चाहिए, ठीक है, इंटरनेशनल लेवल पे, तो वो हम कंट्री डिसाइड डिस्कस करेंगे, ठीक है, आज की वीडियो में। तो जो पहली कंट्री आप सभी को भी पता होगा, मोस्टली आप सभी के माइंड में भी होगा इस कंट्री के बारे में कि ये कंट्री हम जा सकते हैं ईजिली, और फ्रेश passport, नया नया passport बन के आता है तो हम डिसाइड नहीं कर पाते, इसलिए मैं ये डिस्कस कर रहा हूँ क्या best countries for first time travellers. ठीक है, तो पहली जो कंट्री है वो है थाईलैंड। थाईलैंड का वीज़ा नहीं लगता है, वीज़ा ऑन अराइवल है फॉर इंडियंस। क्राइम रेशियो भी बहुत कम है, ना के बराबर है, और लेस देन फिफ्टी थाउजेंड में आपकी ट्रिप हो सकती है। ठीक है, depend upon your expenses and everything. तो फर्स्ट कंसिडर हम करते हैं थाईलैंड। ठीक है, सेकंड कंट्री जो है वो है बाली, इंडोनेशिया। indian इंडोनेशिया है second country. Tourist friendly country है, बहुत ही अच्छी कंट्री है। वहाँ पे जो लोग हैं, वहाँ के लोकल्स बहुत ही अच्छे फ्रेंडली नेचर के हैं, बहुत ही बेहतरीन कंट्री है घूमने के लिए। और वहाँ पे एक सबसे अच्छी बात यह है कि बार्गेनिंग चलती है, सिमिलर लाइक इंडिया, आप बार्गेनिंग कर सकते हो वहाँ पे जाके, जो भी स्टफ्स लेते हैं, जो भी सामान लेते हैं, तो आप बार्गेनिंग कर सकते हो इंडोनेशिया बाली में। ठीक है, थर्ड कंट्री है, आप ये आपके ऊपर डिसाइड कर, करता है कि आपको कौन सी कंट्री रखनी है थर्ड पे। ठीक है, मेरे हिसाब से दुबई या श्रीलंका। ठीक है, दुबई का हमें ई वीज़ा लगता है और वो इजीली मिल जाता है, बहुत ही अच्छी कंट्री है, आप सभी को पता होगा दुबई के बारे में। बुर्ज खलीफा है वहाँ पे, तो टूरिज़्म के लिए बहुत बढ़िया कंट्री है, इंक्लूडिंग श्रीलंका। अगर आप श्रीलंका प्रेफर करते हैं तो हमें वहाँ पे वीज़ा ऑन अराइवल है, ठीक है, तो कोई दिक्कत नहीं, वीज़ा अप्लाई नहीं करना है। और दुबई के लिए आप जाते हैं तो ई वीज़ा लगता है, लेकिन वो इजीली मिल जाता है फ्रेंड्स, तो कोई दिक्कत नहीं दुबई जाने में भी। ठीक है, दोनों कंट्री बढ़िया है और इंडिया के पास में है और अंडर फिफ्टी थाउजेंड एटी थाउजेंड में हो जाएगी आपकी ट्रैवल हिस्ट्री भी बन जाएगी, और first time traveller हो तो आप ये कंसिडर कर सकते हो। ठीक है, उसके बाद आती है दुबई, नॉट दुबई, रशिया। ठीक है, रशिया में काफ़ी इंडियंस वहाँ पे एवरी ईयर जाते हैं एज ए टूरिस्ट पर्पज़ से। रशिया का वीज़ा लगता है, हम इंडियंस को अप्लाई करना पड़ता है, लेकिन ईजिली है, रशिया का वीज़ा ईजिली हमें मिल जाता है। ठीक है, तो ये एक कंट्री है फोर्थ पे। वियतनाम और कंबोडिया, बोथ कंट्री आप एक्सप्लोर कर सकते हो साथ में। ठीक है, अगर आप वियतनाम जाते हो तो कंबोडिया साथ में कर सकते हो, तो ये एक ट्रिप में हो सकता है अंडर फिफ्टी सिक्सटी थाउजेंड में। ठीक है, ज़्यादा एक्सपेंसिव नहीं है और बहुत ही बेहतरीन कंट्री है, अच्छी है फॉर एक्सप्लोर करने के लिए वियतनाम और कंबोडिया। अभी हम आते हैं इसके ऊपर थोड़ा बहुत हमारा एक्सपेंस बढ़ सकता है अबाउट वन लाख के आसपास हो सकता है इस कंट्री के लिए। इस कंट्री का नाम है मॉरिशस, ठीक है। बजट आपको थोड़ा बहुत लेके चलना होगा और काफ़ी बॉलीवुड फिल्म शूटिंग्स वहाँ पे होती है, काफ़ी टूरिज़्म के लिए जाते हैं, घूमने के लिए जाते हैं, टीवी सीरियल वाले वहाँ पे जाते हैं मॉरिशस में घूमने के लिए। तो काफ़ी एक्सप्लोर करने के लिए मॉरिशस भी है, आप इससे भी कंसिडर कर सकते हो। ऑन अ फ्रेश passport, आपका आपका passport फ्रेश है तो आप मॉरिशस भी जा सकते हो, लेकिन थोड़ा बजट बढ़ जाएगा आपका, ठीक है। फिर मालदीव्स और मॉरिशस दोनों का वीज़ा ऑन अराइवल है, मैं आपको बता दूँ, ठीक है। बजट वन लाख फिफ्टी के ऊपर चले जाएगा आपका, लेकिन आप इन दोनों में से कंसिडर कर सकते हो और दोनों साथ में भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन थोड़ा बजट आपको नॉट फिफ्टी सिक्सटी थाउजेंड में होगा, वन लाख फिफ्टी टू लाख के आसपास आपको कंसिडर करना पड़ेगा, आपका इतना बजट तो आपको रखना होगा, ठीक है। और थोड़ा हम दूर जाना चाहते हैं, अगर एक्सप्लोर करना है, आपको घूमने जाना है तो ऑन अ फ्रेश passport, तो कजाकिस्तान, उज़ उज़्बेकिस्तान भी आप जा सकते हो, वीज़ा ऑन अराइवल है, ठीक है। लेकिन सीज़न देख के जाइए, वहाँ पे कजाकिस्तान का टेम्परेचर विंटर में बहुत ये रहता है, बहुत कोल्ड है कंट्री, वहाँ पे बहुत ये ठंडी, और आप समझ सकते हो क्या काफ़ी ये है, ठंडी जगह है, ठंडी कंट्री है, ठीक है। तो आप विंटर में स्पेशली ना जाइए, आप सीज़न देख के जाइए कजाकिस्तान, उज़्बेकिस्तान, ठीक है, वीज़ा ऑन अराइवल है फॉर इंडियंस। तो ये जो कंट्री है मैंने आपको बताई है, ये आपका फ्रेश passport होगा और अभी अभी passport आया और आप डिसाइड नहीं कर पा रहे हैं तो ये सब कंट्री आप जा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। आपकी ट्रैवल हिस्ट्री भी अच्छी से बन जाएगी इस कंट्री में जाओगे आप तो फ्यूचर के लिए अगर कोई वीज़ा आपको अप्लाई करना है जैसे यूएसए, यूके, ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, तो आप अप्लाई कर सकते हो ये ट्रैवल हिस्ट्री बना के। लेकिन आप ध्यान रखें इमिग्रेशन का भी, तो आपका return ticket, hotel reservation, funds ये तो रखना ही है आपको, कोविड की सर्टिफिकेट रख लीजिए। टूरिस्ट पर्पज़ से जा रहे हो तो पीसीसी और मेडिकल की ज़रूरत नहीं है, लेकिन आपका इंटेंशन अगर टूरिस्ट जॉब का भी है तो आप जा सकते हो, पीसीसी लेके कैरी करके आप चले जाइए वहाँ पे, अगर जॉब अपॉर्चुनिटी मिल, मिलती है तो ग्रैब कर सकते हो, ठीक है। लेकिन इंटेंशन आपका टूरिज्म का ही है तो ये ऑन अ फ्रेश passport ये सब आप कंट्री जा सकते हो अंडर वन लाख टू लाख के अंदर। और जो पहले जो स्टार्टिंग से फर्स्ट सेकंड थर्ड कंट्री जो मैंने बताई है आपको, वो अंडर फिफ्टी सिक्सटी थाउजेंड में भी आपका हो जाएगा, ठीक है। तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है, आप जा सकते हो, लेकिन आप इमिग्रेशन का ध्यान रखें। और थाईलैंड, बाली, दुबई ये सब तो अंडर फिफ्टी सिक्सटी थाउजेंड में आपका हो जाएगा घूम के, ठीक है। रेस्ट ऑफ जो कंट्री है जो मैंने आपको बताया वो one lakh, one lakh twenty thousand या टू लाख के आसपास इसका बजट हो जाएगा। और आपको ट्रैवल हिस्ट्री बनानी है ऑन फ्रेश passport, और फ्यूचर के लिए आप देख रहे हो कि यूएसए, यूके, कनाडा का वीज़ा अप्लाई करना है, तो ये मत रखिए कि गैप रखिए आप सिक्स मंथ्स का बीच में या थ्री मंथ्स का गैप रखें। आज अगर आप मॉरिशस जा रहे हो तो दो तीन महीने के बाद आप दूसरी ट्रिप बनाइए। ऐसा नहीं दिखना चाहिए कि आप कंटिन्यूस दो तीन कंट्री जल्द जल्द क्विकली आपने कर ली, सिर्फ only for US visa apply करने के लिए, कनाडा कनाडा का वीज़ा अप्लाई करने के लिए एक डेढ़ साल दीजिए गैप, बीच में गैप रखें और बाद में दूसरी कंट्री घूमिए, ठीक है।
आपकी ट्रैवल हिस्ट्री भी बन जाएगी और passport का जो है वैल्यू वो भी बढ़ जाएगा। ऐसा लगेगा काउंसलर को क्या ये जेन्यून ट्रैवलर है, घूमने ही जाते हैं एवरी ईयर, ठीक है। तो ऐसा लगेगा। ऐसा मत रखिए, क्विकली ना करें कि दो तीन महीने में आपने सब कंट्री कर ली, दो तीन दिन रुके आगे इंडिया, ऐसा ना करें, ठीक है। तो यही है, ये ऑन अ freshpassport ये सब कंट्री आप जा सकते हो, less than one lakh, one two lakh, ठीक है। और जो टॉप कंट्री मैंने बताया फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ पे, वो तो अंडर फिफ्टी सिक्सटी थाउजेंड में आपका हो जाएगा, ठीक है। श्रीलंका, वियतनाम, बाद में मालदीव, ये सब कुछ ये इतना ज़्यादा एक्सपेंसिव नहीं है कंट्री, आप जा सकते हो, ठीक है फ्रेंड्स। और कुछ भी क्वेरीज होगी तो प्लीज़ कॉल मी, मैसेज में, I will definitely help you. और मेरे every Tuesday and every Friday new fresh videos आते हैं, तो प्लीज़ देखते रहिए। तो अभी के लिए इतने, मिलते हैं मेरे नेक्स्ट एपिसोड में। sachin talekar vlog है। Good one, bye, take care, bye.